हेलो ब्यूटिफुल सोल्स वेलकम कैसे हैं डियर उमीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और जीवन की मुश्किलों से लड़ते हुए आगे बढ़ रहे होंगे खुद को पॉजिटिव रख रहे होंगे डियर आज रीडिंग लेकर आई हूँ आपके जीवन में क्या ऐसी चीजे हैं जो आपको लेट गो करनी हैं आपकी लाइफ में ऐसी कौन सी चीजे हैं जो आपको लेट गो करनी हैं तो यहां पर मैं दो टेक यूज करने वाली हूँ आप जाहें तो डेक से चुन लीजिए और अगर डेक नहीं अच्छा लग रहा है या डेक से समुझ में नहीं आ रहा है तो आप क्रिस्टिल से चुन लीजिए गा यह है ग्रीन अवंचुरीन जो हमेशा ही अबंडन्स को क्रियेट करता है मनी को पीस को क्रियेट करता है और यह है रोजगोर्ट्स लवर्स के लिए यह बहुत बेनिफिशियल है अगर आपकी लव लाइफ में कोई प्रॉब्लम चल रही है आप दोनों के बीच में आर्गुमेंट्स रहते हैं फाइट होती रहती है होट टॉक होती तो इस क्रिश्टल को यूज कर सकते हैं और चाहें तो आप इसको रोऊ फॉलम में रखें ब्रेसलेट के रूप में रखें या फिर हार्ट के रूप में यह आपके लिए वर्क करेगा तो शुरू करते हैं डैक बंसे की आपको अपनी लाइफ में इस वुक्त क्या चीज ल गो करने हैं, thank you God, thank you angels, thank you so much universe, मैं grateful हूँ उन सभी लोगों के लिए जो यहाँ पर मुझसे जुड़े हैं, मैं grateful हूँ universe के लिए, जो universe मुझे guide कर रही है, messages देने के लिए, thank you so much universe, thank you, बहुत सारे cards निकल कर आए हैं, लेकिन मैं इसलिए ले लेती हूँ कि इन में आप सब के लिए कुछ न कुछ message जरूर से होगा, यहाँ पर bottom of deck है, friendliness, तो यहाँ मुझे जो message मिल रहा है, universe की ओर से वो यह है, कि आप लोग अपने आपको अकसर कर बहुत कमाकते हैं, और उसका यह reason हो सकता है, कि आपने अपने बच्पन में बहुत सारे losses देखे हैं, लोगों ने आपको बहुत betrayal किया है, लोगों ने आपको granted लिया है, maybe जब आप कुछ चीज़ें चाहते थे अपनी life में, तब आपको वो नहीं मिली हैं, और आप हमेशा दूसरों को देखकर उन चीज़ों को adore करते रहे हैं, दूसरों को देखकर उन चीज़ों के बारे में सोचते रहे हैं, आपने अपने आपको maybe अनलकी समझा है, या फिर आ दूसरों से compare करना बंद कर दीजिएगा, क्योंकि आपके अंदर जो good हैं, वो किसी और के अंदर नहीं है, आपको future के लिए तयार किये जा रहे हो, आपको future में बहुत सारा abundance मिलेगा, लेकिन आपको इसलिए इन सब चीज़ों से गुजरना पड़ा है कि आपके अंदर कोई घमंड ना आए, आप future में बहुत grounded होकर लोगों की help कर सको, लोगों की काम आ सको, integration, I think मैंने सही pronounce किया है, तो यहाँ पर in और young की उर्जा है, मेभी आप TF जर्नी में हो या फिर आप किसी deep soulmate जर्नी में हो, मेभी आपको कुछ ऐसे partners मिले हो, लाइफ में जो आपको lessons देते रही हों, जिन्नोंने आपको बहुत कडवे अनुभव कराए हैं, लेकिन वो सब इसलिए थे क्योंकि आपको divine ने चुना था, कुछ महान काम के लिए, कुछ बड़े काम के लिए, इसलिए ये चीजे सब आपके साथ हुई हैं, आपकी पूरी life जैसे की एक exam की तरह से आपकी life में एक बड़ा change आ रहा है, नमबर 10 की यहाँ पर उर्जा है, आपके जीवन में एक बड़ा परिवरतन आ रहा है, और आपके अंदर जो doubts थे, जो fear थे, वो बहुत जल्द release होने वाले हैं, यहाँ पर भी देखेगा, यह infinite abundance का sign है, यह यहाँ पर इन और याइंक का sign है, इन और याइंक का sign एक infinite symbol को represent करता है, new vision, आप अपने अंदर एक new power को महसूस करेंगे, आप अपने आपको change महसूस करेंगे, और यहाँ पर friendliness है, कोई एक person है जो आपको soulmate की तरह से मिलेगा, या मिलेगी, या फिर आप अपने अंदर के जो divine masculine है और divine feminine energy है, उनको balance करे कर पाएंगे, और आपने खुद को जितना control किया है, अभी तक अब आप अपने आपको control नहीं करेंगे, क्योंकि आपको ये समझ में आ गया है कि चीजों को let go करना चाहिए, आपके life में जो भी चीजे हैं, जो आपको problem में डाल रही हैं, परिसानी में डाल रही हैं, उसको आपको let go करते जाना है, और go with flow जाना है, जब आप इस energy को appreciate करेंगे, इस energy को tap in करेंगे, तो आप divine से जुड़ पाएंगे, आप अपने अंतरमन से जुड़ेंगे, और यहाँ पर है the source, finally आप universe के साथ match कर पाएंगे, universe की sound को सुन पाएंगे, universe के साथ तालमेल को बिठा पा lesson लेने की जरूरत है, आपको अभी क्या lesson लेने की जरूरत है, the star, इस वक्त आपके लिए क्या lesson की जरूरत है, five of cups, आपको इस वक्त क्या lesson लेने की जरूरत है, the emperor, bottom of deck, three of cups, आपके लिए ये message है कि आपको friendliness हो कर रहना है, आपको दूसरों के साथ एक तालमेल बिठाना है, कभी भी आपको ये नहीं सोचना है कि दूसरा आपसे कम है, the emperor की energy है कि आपकी life में एक abundance आ रहा है, आप as a emperor, अपनी life में बहुत सारी खुस्यां और power को achieve करने वाले हैं, जो आपको दूसरों से बहतर बनाएंगी, तो आपको उन चीजों को पाकर घमंड में नहीं आना है, आपको ये सबक है कि आपको एक star की तरह से shine करना है, आपकी wish जितनी भी हैं वो पूरी होंगी, लेकिन आपको सबक ये ही लेना है कि आपको खुद को normal बनाए रखना है, grounded जमीन से जुड़े रहना है, क्योंकि यहां पर five of cups की energy है, किसी भी चीज के साथ आपको attachment नहीं रखना है, जो भी चीजें हैं, उनके साथ एक detachment की भावना से रहिएगा, जिससे कि चीजें अगर जाती भी हैं, तो आपको कश्ट ना हो, क्योंकि आपको ये ही lesson लेना है, आ आपको किसी भी चीज के साथ attachment नहीं बनाना है, यहां से चेक कर लेते हैं, और क्या है आपके लिए message, और क्या universe आपको बताना चाहती है, लेट्स चेक, थांक्यू, bottom of deck love, oh my goodness, universe आपको बता रही है कि एगर आप बहुत समय से अपने divine counterpart का वेट कर रहे हैं, या किसी ऐसे person का वेट कर रहे हैं, या अपनी लिए pure love का वेट कर रहे हैं, कि कोई person आपकी life में आए और आपको soul वाला प्यार दे, soul connection वाली feeling हो, तो आपको उसके लिए दुखी नहीं होना है, आपको अपने divine पत पर आगे बढ़ते जाना है, और लोग जो आपके आसपास हैं, उनको heal करना है, जो आपकी guidance चाते हैं, उनको guidance दीजिएगा, जितना हो सके लोगों को अच्छी राह दिखाए, उनके भले के काम कीजिएगा और इसके बाद आपकी life में true love जरूर से आएगा, आपका जो सच्चा प्रेम है, divine counterpart है वो आपकी life में आएगा, चलिए आपके लिए यहां से चेक कर लेती हों कि भगवान श्री कृष्णा जी आपको क्या message देना चाहते हैं, भगवान कृष्णा एक महान सक्ति हैं, जो सब को detachment का part पढ़ाते हैं, क्योंकि भगवान कृष्णा अपने जनम से और अपने निर्वार तक हमेशा ही ऐसी situation से गुजरते रहे हैं, जहां पर उनको हर चीज को let go करना पड़ा, तो यहां पर है belief Have faith, faith in God and act, He will help you and all your pains and difficulties will go, act now तो आपको युश्वर पर भरोसा रखना है, आस्था बनाय रखनी है, आपको उन पर doubt नहीं करना है, और आपके दर्द, तकलीफ हैं, सब वो खतम करेंगे तो यह है आपके लिए क्रिशना जी की तरफ से message और यहां पर है, leave for now, कोई भी situation या person चीजें जो आपको hurt कर रही हैं, उनको अभी के लिए जाने दीजिए, let go करिजिएगा, thank you so much dear friends, यहां पर हमारे साथ अपनी उपस्तिती देने के लिए, thank you so much for watching, welcome deck number 2, तो चेक कर लेते हैं कि अभी आपको अपनी life से, क्या चीजें, let go करनी है, क्या चीजें हैं, जिनको आपको अपनी life से बाहर करना है, छोड़ना है, तो चेक करते हैं, क्या चीजें हैं, जो आपको let go करनी है, अपनी life से, thank you, the hanged man, thank you universe, thank you so much, क्या चीज़े हैं जो आपको अपनी लाइफ से लेट गो करने हैं आपको अपनी लाइफ से लेट गो करना है अभी अपनी पॉच सिच्वेशन को आप किसी चीज को लेकर बहुत ज़्यादा ओवर्थिंकिंग कर रहे हैं आप इतना ज़्यादा उस चीज में इन्वाल्व हैं कि आपको ना तो अपना फ्यूचर दिख रहा है ना आपको अपनी जर्णी दिख रही है और आप अपने डिवाइन पात को लेकर भी अवेर नहीं हैं आप में भी किसी पार्टनर को लेकर किसी जॉब सिच्वेशन को लेकर किसी थर्ट पार्टी सिच्वेशन को लेकर या फिर अपनी फैमिली सिच्वेशन को लेकर हैंग्ड मैन की पोजिशन में हैं आप pause हैं, आप न तो आगे बढ़ पा रहे हैं, न पीछे जा पा रहे हैं, इस वक्त आप अपने किसी skill पर भी वर्क नहीं कर पा रहे हैं और ये चीज आपको let go करनी है, आपको अपने root chakra को और mani pur chakra को balance करना है क्योंकि अगर आप इन दोनों चक्रों पर work करेंगे, तो आपकी जो stuck energy है, वो move होगी और आप अपने लिए कुछ काम या कुछ चीजें जो आप करना चाहते हैं, लेकिन वो pending पड़ी हुई हैं, तो आप वो कर सकेंगे तो अभी आपको ये fogginess वाली situation को let go करना है, release करना है इस चीज को अपनी life से, the wheel of fortune का card है, तो ये बताता है कि आपके जीवन में बहुत सारी blessings आनी हैं, बहुत सारी unexpected money abundance आनी हैं, लेकिन आप कहीं न कहीं stuck हो, आप चीजों को grab नहीं कर पा रहे हो, मेबी आप अपनी तरफ स इनिवर्स को signal नहीं दे रहे हो कि आप ready हो इस abundance को चुनने के लिए, क्योंकि आपके hard work pay किये जाने हैं, आपने जो अच्छे काम किये हैं, लोगों को जो अच्छा दिया है, और लोगों के साथ जो अच्छे कर्म किये हैं, वो आपके paying off होंगे, यहाँ पर judgment का card है, आपको awaken किया जा रहा है कि अभी आपको जागने का समय है, अपनी अंदर की power को जगाईए, और यहाँ पर है six of wands, आपको victory मिलेगी, यहाँ पर tower moment है, अगर आप अपने आपको अगर जागरत नहीं करेंगे, तो universe को कुछ न कुछ करना पड़ेगा, आपको shake up करने के लिए, आपको जगाने के लिए, क्योंकि universe हमेशा अपनी दखलंदाजी तब देती है, जब वो देख लेती है कि उसका बच्चा या उसकी divine soul work करने में असमर्थ है, तब वो आपकी life में shake up लागती है, the devil, आपको ऐसी energy से बहार निकलना है, जो आपको सर्व नहीं कर रही है, चाहे वो किस किसी के प्रती बहुत ज़्यादा attachment हो, किसी के प्रती बहुत ज़्यादा प्रेम हो, आपको इस devil energy से बाहर निकलना है, और tap in करना है अपनी high priestess के energy में, work करना है, अपने future के लिए, बैतर भविश्च के लिए, तो ध्यान दीजिएगा कि आप इस devil energy से खुद को बाहर कर सके चलिए, यहाँ से चेक कर लेते हैं, कि आपके लिए और क्या messages हैं, thank you so much universe, guide करें, और क्या messages हैं हमारे viewers के लिए, thank you thank you so much, thank you universe, thank you, guide करें और क्या messages हैं, okay, bottom of deck compromise abundance, देखिए मैंने कहा था, आपको abundance मिलेगा, लेकिन आपको थोड़ा aware होना है, ऐसे लोगों से जो politics खेलते हैं आपके साथ, आपको mind games में नहीं फसना है, आपके आसपास की लोग आपको फसाने की कोशिस कर सकते हैं, आपका abundance देखकर आपसे मीठी-मीठी बाते कर सकते हैं कि वो आपके बहुत अच्छे हैं, बहुत सगे हैं, लेकिन आपको ध्यान देना है कि आपको अपने abundance के बीच में किसी और को नहीं आने देना है, comparison, अपनी तुलना किसी से भी ना करें, आप जो हैं वो unique हैं, कोई भी आपकी जैसा नहीं मन सकता है, हर व्यक्ति यहाँ पर अपनी एक विसिस्टिता के साथ आया है मदर गाया पर, हर एक के अंदर एक विसिस पावर है, patience, अगर कुछ चीज़ें लाइफ में अभी वर्क नहीं करनी हैं, नहीं कर रही हैं, तो आपको सब्र रखना है, क्योंकि divine timing पर हर काम पूरा होगा, यहाँ पर आपके लिए क्य क्या messages है, thank you universe, और क्या message है, हमारे group number two के लिए, guide कर universe, और क्या messages है, हमारे group number two के लिए, okay, thief है, reverse में, bottom of deck है, letter, में भी आपको किसी company की तरफ से कोई letter आने वाला है, कोई business deal होने वाली है, या किसी company के साथ एक बहुत बड़ा आपका सौधा होने वाला है, किसी भी तरीके का, या किसी person के साथ आपकी engagement या सगाई बेगारा होने वाली है, तो यहाँ पर है faithfulness, misfortune, thief, and foe, journey, old woman, and soldier. देखिए, आप अपने जब negative pattern से बाहर निकलेंगे, तब आपकी life में आपको एक ऐसा partner मिलेगा, जो आपके लिए बहुत faithful होगा, loyal होगा, और अगर आप किसी के साथ work कर रही हैं, तो आपको workplace पर अच्छी लोग मिलेंगे, जो इमांदार होंगे, और आपके साथ कंदे से कंदा मिलाकर work करने में, अपनी साम समझेंगे, misfortune, आपको अपने mind को treat करना है, अपने mind को reboot करना है, अपने mind को affirmations देनी है कि आपके लिए कोई भी चीज दुनिया में impossible नहीं है, आपके पास abundance ही abundance है, और universe के पास anant है देने के लिए, आप बस मांगो, आप जो मांगोगे universe आपको देगा, तो अपनी lack of mentality से आपको बाहर निकलना है, otherwise आप fogginess में फसे रहेंगे, और अपने लिए हमेशा bad people को और bad circumstances को attract करते रहेंगे, thief, हर व्यक्ति thief नहीं होता है, कुछ लोग अच्छे भी होते हैं, जो कि ये card बता रहा है, तो आपको अपने आसपास ऐसे लोगों को नहीं आने देना है, जो आपकी buttering करते हैं, मेठी मेठी बातें करते हैं, क्योंकि ऐसे लोग आपके दिल से अच्छी नहीं होते हैं, कुछ लोग आपके करीबी हैं, बहुत करीबी हैं, लेकिन वो आपका भला नहीं चाहते हैं, ये आपके रिस्तेदार हो सकते हैं, आपके family members हो सकते हैं, Soldier, आपको अपनी protection खुद करनी हैं, अपना धन, अपना सम्मान और अपना घर आपको खुद प्रोटेक्ट करना हैं, क्योंकि कोई और दूसरा नहीं आएगा, Journey, आप इस जर्नी पर हैं, अकेले नहीं हैं, आपके साथ आपके ancestors हैं, आपके spirit guides हैं, अपने आपको अकेला मत समझिएगा, and the old woman, अगर आपके उपर control रखा जा रहा है, किसी person के द्वारा, तो आपको अपना control अपने हाप में लेना है, क्योंकि आप एक free will हैं, आप एक स्वतंतरात्मा हैं, आप यहां किसी के under control work करने नहीं आए हैं, आपके खुद की एक पहचान है, आपके खुद की एक identity है, मदर गाया पर, अब final message है यहां पर Lord Krishna जी की ओर से कि वो आपको क्या बताना चाहते हैं, क्या message देना चाहते हैं, bottom of deck है, change of place, maybe आपका नया घर बनने वाला हो या आपको नया घर मिलने वाला हो, surrender, जो भी चीज़े हैं life में उनको surrender करना शुरू कीजिएगा, और जब आप surrender तो universe खुद से सारा काम अपने जुम्मे लेगी, universe खुद ही आपके big day वे कामों को बनाने के लिए ready होगी, share your bounties, आपके पास जो abundance है वो दूसरों से share कीजिएगा, अगर आपके पास अधिक पैसा है, तो वो share कीजिए, आपके पास अधिक ग्यान है, तो ग्यान बांटिए जो चीज आपके पास है वो दूसरों में बाटिए क्योंकि जो हम distribute करते हैं, वो कई गुना हमें वापिस मिलता है, be open, God and blessings come in unexpected way, be open to receive them, अपने आपको abundant मत कीजिए, अपने आपको bound मत कीजिए, कि आप lucky नहीं है, अपने आपको open कीजिएगा, हमेशा grateful रहिए कि आपने बहुत कुछ दिया है, अच्छा दिया है, surprises दिये हैं, हमेशा grateful रहिए universe के लिए, तो life में बहुत सारे miracles सुरू हो जाएंगे, तो ये है reading, उमीद करती हूँ कि आपको resonate की हो, आपको पसंद आई हो, reading पसंद आए, तो ज्यादा शेयर कीजिएगा, thank you अपना कीमती चमय देन के लिए, thank you so much for watching, love you all.